सलमान कान तीन सो क्रोडी फिल्मों का हैट्रिक लाइन तो फ्रेंच यहां पर सलमान का एक दोर था जब उनकी फिल्में बोक्स अफिस पर रिलीज होती थी तो तीन सो क्रोड का कलेक्शन नॉर्मली कर लेती थी जहां पर 2015 में उनकी बजरंगी बाईजान, सुल्तान, टाइगर जिंदा है तीन ऐसी बोलीवड की फिल्में है जो लगातार तीन सो क्रोड पलस का कलेक्शन किया था और जहां पर तीन क्रोड पलस इनका फुट पोल्स था तो फ्रेंस आप सोच सकते हैं कि उस टाइम पर मेगा इस्टार सल्मान का क्या इस्टाडम था इस्टाडम अभी भी है सल्मान का लेकिन सल्मान का के साथ ऐसा क्या हुआ कि अब उनकी फिल्मे नॉर्मली वो कलेक्शन नहीं कर रही है जो कलेक्शन सलमान कान की फिल्मे करती थी तो फ्रेंज जो करती थी और करती है उसमें वो अंतर आया वो आया सलमान कान के डारेक्टर की वज़े से तो friends आप सभी को पता है कि जैसे सलमान कान की जो पहले फिल्म में आई थी उनके डिरेक्टर थे लेकिन फिरेंज जब से सलमान कान ने ने डिरेक्टर को मुँका दिया है तो सलमान कान की फिल्मों का कलेक्शन कम होते जा रहा है जहांपर उन्होंने पर्भू देवा के साथ जांपर मैस मांजडरेकर के साथ फिल्म बनाई और रेसेंट में और किसी का भाई किसी की जान जो की नौलन सामची ने डायर्क्टिन दीए तो फ्रेइंस जहां पर चो जो सलमान खान का मार्केट हogy और इन डिरेक्टर की वज़ेशे क्योंकि इनको डिरेक्टर का कुछ डी भी आता नहीं है तो फ्रेंस जहां पर कल ट्यूटर पर सलमान कान के फैंस ने एक मुविव लगाई उनसे ये रिक्वेस्ट किये कि सलमान सर पलीज चूज बेटर डिरेक्टर आप वो डिजरू करते हैं दिजरू करते हैं तो फ्रेंस जहां पर अभी तक जो सलमान कान की नेक्ट फिलम है उस सलमान सर ने कोई भी नेक्ट फिलम साइन नहीं किये लेकिन जो कहा जा रहा है कि जो 2024 में सलमान कान की फिलम रिलीज होगी वो एक अच्छे प्रोड़क्शन हो उसकी फिलम होगी वो ख सेर्ट सा उनीकी फिल्म में तो यह करंजोर केतरे बनने वाली फिल्म में तो सलमान खान से हम fans request करते हैं कि आप better director को choose कर दिये आप में वो दम है कि लोग आपकी filmों का इंतजार करते हैं जब भी आपकी filmों release होते हैं तो लोग festival मनाने लग जाते हैं हम fans की यही आपसे request है कि सलमान सर प्लीज चूज बेटर डारेक्टर और आप समय लगाई script चुनने में या के film time बनाने में लेकिन जो product लेकिया है उसमें ऐसा product लेकिया है कि जो साल में एक ही film करें लेकिन उसमें मज़ा आजाए